देखिए, जैसे कि अगले वीडियो में जिक्र किया था कि चार दिन से आठ लोगों से मतलब आठ गवाहों से गवाही लगातार चल रही है और सुनवाई अब डेली बेसिस पर सियालदा कोर्ट में हो रही है, जहां पर पहले बेटी के पिता ने गवाही दिया, फिर पूर्व पार्षद यानी डॉक्टर बेटी के पड़ोसी ने भी गवाही दिया है और जिनके गवाही के आधार पर उन चार डॉक्टरों का नाम खुलकर सामने आया, जैसे कि किसने बॉडी देखी और कौन स्लीपिंग रूम में मौजूद था। दूसरा वह था जिसने बॉडी देखा था। तो आजकल जो वीडियो वायरल हो रहा है कि जो संजय रॉय है वो कैमरे के सामने जो बयान दे रहा है, लेकिन सीबीआई के पूछताछ में उसने किसी का नाम नहीं लिया है। तो क्या इसके पीछे सरकार जिम्मेदार है, प्रशासन जिम्मेदार है? तो क्या संजय रॉय आजकल जो बोल रहा है उसे बोलने के लिए वक्त मिला काफी ज्यादा, ताकि उसे क्या कब बोलना है, कब बयान बदलना है। देखिए, यह एक ऐसा अकेला शख्स था जो सीसीटीवी कैमरे पर कैप्चर हुआ था, बल्कि इसने अपना जुर्म भी कबूला था और जिस दिन इसने जुर्म कबूल लिया था उसके खिलाफ कड़ा एक्शन लेना चाहिए था या इसका एनकाउंटर का ऑर्डर मिलना चाहिए था, लेकिन इसका उल्टा हुआ। इसको लंबे समय तक जेल में रखा गया, जिसके कारण यह तरह-तरह के स्टेटमेंट बदल रहा है, क्योंकि इसे जेल में सोचने का समय मिल गया। कभी कहता है मुझे फंसाया जा रहा है, कभी कहता है इसमें और लोगों का हाथ है, बड़े लोगों का हाथ है। अभी हाल ही में इसे जैसे ही मौका मिला मीडिया की तरफ निहारने को, तो यह जाली वाले गाड़ी में बंद था, पुलिस के हिरासत में था, लेकिन जैसे ही मीडिया वालों को देखता है वैसे ही वहीं से जोर-जोर चिल्लाने लगता है बंगाली भाषा में कि मैं निर्दोष हूँ, मुझे फंसाया जा रहा है। लेकिन अगर तुम्हें फंसाया जा रहा है तो क्लियर बताओ कैसे और कौन फंसा रहा है। यहाँ पर फंसाया नहीं जा रहा है, बल्कि कैसे भी करके संजय रॉय अपने आप को निर्दोष साबित करने का प्रयास कर रहा है, जबकि सभी को पता है कि संजय रॉय की संलिप्तता इस केस में हंड्रेड परसेंट थी, लेकिन उसे बहुत सारा समय मिल गया है और वह उसी का फायदा उठा रहा है। यहाँ पर सबसे बड़ी कमी यही है कि सही टाइम पर इस पर कार्रवाई नहीं किया जाना। अगर इसे तुरंत ही उसी समय पर एक्शन लिया जाता तो आज देश में दहशत होता, खौफ होता, कोई नया दरिंदा दरिंदगी करने से पहले सौ बार सोचता। अब देखिए, इस केस की गहराई को समझिए, इसे क्यों ब्रेकिंग न्यूज़ बनाकर चारों तरफ फैलाया जा रहा है, बल्कि सच तो केवल दस परसेंट बोलते हैं, बाकी सब कुछ घुमा फिराकर वही बातें करने का क्या मतलब निकलता है। अब इस केस में पवन जल्लाद को क्यों शामिल कर रहे हो? आखिर उनका इस केस से क्या लेना देना है, जबकि अभी तक किसी भी आरोपी का कोई सजा तय नहीं हुआ है। आखिर क्यों झूठी अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि आरोपियों को अब पवन जल्लाद फांसी पर चढ़ाने वाला है, जबकि छह महीने बाद किसी आरोपी की सजा तय होगा इस kolkata case में, क्योंकि अब सियालदा कोर्ट में डेली बेसिस पर सुनवाई शुरू हो चुकी है। खैर, झूठी जानकारियों को बढ़ावा ना दें और आप अपना राय कमेंट में जरूर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना।